आज मैं फिर से हाजिर हुआ हूँ एक नए ट्यूटोरियल के साथ। आज हम देखेंगे रेफरेंस टैब के बारे में। रेफरेंस टैब के अंदर है table of contents, add text, update table, insert footnote and insert endnote, next footnote. ये टोटल जो आपका रेफरेंस टैब के अंदर है ये पूरा का पूरा आज हम देखेंगे। इसको इस्तेमाल कैसे करना है, इसका फ़ायदा क्या है, तो ये सब हम देखते हैं आज की वीडियो में। तो अगर आप अभी तक नए हैं मेरे youtube चैनल में तो प्लीज़ Waseem Computers को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। तो देखते हैं आज आज का ट्यूटोरियल। तो सबसे पहले हम इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। यहाँ से देखिए हमने इसको सेलेक्ट किया है। अब होम के अंदर जा कर के हम इसको कोई हेडिंग का स्टाइल दे देते हैं, जैसे कि हेडिंग वन पे क्लिक करते हैं, ये देखिए आपका हेडिंग जैसा हो गया है। फिर इसके बाद इसको भी सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ से हेडिंग, इस पे हेडिंग वन पे क्लिक कर देंगे तो ये देखेंगे आपका क्या हो गया है, दो हेडिंग तैयार हो गया। लेकिन हेडिंग क्या होता है आपका नॉर्मली ऐसा भी होता है, आप देखते होंगे, या फिर यहाँ से भी इसको इंटर मार देते हैं तो इस तरह का क्या होता है हेडिंग आप देखते होंगे। और यहाँ से भी इसको कर लेते हैं, पहला वर्ड कैपिटल होना चाहिए। अब यहाँ पे क्या है, इंटर मार के हम नीचे आ जाते हैं। इसके बाद आपका आता है रेफरेंस टैब, इसमें क्लिक करेंगे और यहाँ पे Table of Content में क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे देखेंगे आपका ऑटोमेटिक किसी एक पे क्लिक कर देंगे वो आपका आ जाएगा। तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं, ये देखेंगे आपका जो आपने हेडिंग बनाया है वो आपका आ गया है। तो चाहे आपका क्या हो साथ में रहे, ये मतलब कि इसी पैराग्राफ में, या फिर आप अलग से रखेंगे तो भी आपका यहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद क्या है Add Text, इसका मतलब क्या है, कैसे इसको यूज़ करेंगे। तो हम यहाँ से इसको इंटर मार लेते हैं और इसको सेलेक्ट करते हैं। जैसे कि ये देखिए हमने पहले इंटर मारा, अब इसके बाद जो ऊपर वर्ड है हमने इसको सेलेक्ट किया है और यहाँ से Add Text पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे कई सारा ऑप्शन आता है। तो हमें लेवल वन पे क्लिक करना है। अब ये देखेंगे आपका जो ऊपर है उसी स्टाइल का ये भी हो गया है, जो ऊपर स्टाइल है उसी स्टाइल का नीचे वाला भी हो गया है। इसके बाद इसको आपको कहाँ पर, यहाँ पर ऐड करना है, यानी कि कंटेंट थ्री वाला। तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर मतलब क्लिक करेंगे, ये बॉक्स के अंदर क्लिक करेंगे और यहाँ से Update Table पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे देखेंगे एक बॉक्स खुल के सामने आया है। तो आप नीचे वाले पे क्लिक करेंगे, ये जो आपका आता है अपडेट इंटर टेबल, और यहाँ से ओके पे क्लिक कर देंगे तो वो आपका जो तीसरा वाला है मतलब ये देखेंगे जो हमने बनाया था हेडिंग वो भी आपका यहाँ पर आ गया है। कहाँ पे, कंटेंट्स में। इसके बाद क्या है, आगे देखते हैं Insert Foodnote. Foodnote कहीं पे आपको लगाना है, जैसे कि हम यहाँ पे लगाना चाहते हैं टेम्पलेट पे, तो यहाँ पे हमने क्लिक किया है। अब इसके बाद Insert Foodnote पे क्लिक कर देंगे तो ये देखेंगे यहाँ पे नंबर वन आ गया है। और यहाँ पर आप क्या लिखना चाहते हैं, किसी चीज़ का रेफरेंस देना है, मतलब हवाला देना है, तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं, जैसे कि वसीम हमने लिख लिया। इसके बाद क्या है, नेक्स्ट पेज में जाते हैं, यहाँ पर भी हमें लगाना है क्या, Insert Foodnote, तो आप इसमें क्लिक कर देंगे और यहाँ पर भी लिख सकते हैं MS Word in Hindi. अब अभी हमने दो लगा लिया है, ये देखिए आपका यहाँ पर एक है यहाँ ऊपर और दूसरा आपका नीचे है। तो अभी देख रहे हैं आपका जो है कंटिन्यू चल रहा है, यानी कि आपका पहले एक आया फिर दूसरा नंबर आ रहा है। आप चाहते हैं कि हर पेज का जो नंबर हो वो एक ही हो, तो इसको जैसे कि नंबर टू है, नंबर वन करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ से कंटिन्यूज वाले पे हटा के यहाँ से ये वाला ले लेते हैं री स्टार्ट। आपका हर पेज के अंदर चाहिए तो आप नीचे वाले पे क्लिक करेंगे और यहाँ से Insert कर दीजिए या अप्लाई कर देंगे, तो दोनों का काम एक ही है। ये आप देख सकते हैं कि आपका पहले नंबर टू था, अब नंबर वन हो गया है। इसके बाद आगे देखते हैं क्या है आपका insert end note. Insert footnote क्या है, आपका पेज के आखिर में आता है, यानी कि पेज के लास्ट में आता है। लेकिन Insert Endnote क्या होता है, आपका फाइल के एंड में आता है। जो भी बुक हो या फिर फाइल हो या डॉक्यूमेंट हो तो उसके एंड में आता है क्या, Insert Endnote. अब कहाँ पर लाना चाहते हैं, पहले वहाँ पर आपको क्लिक करना है, जैसे कि हमें यहाँ पर चाहिए तो क्या है, Insert Endnote पे क्लिक करेंगे, जैसे हमें यहाँ पर चाहिए तो Insert Endnote पे क्लिक करेंगे और ये देखेंगे आपका एकदम लास्ट में आया है, ये आपका थ्री पेज के अंदर, ये जगह नहीं है उसकी वजह से ये आपका एकदम थ्री पेज में आ गया है। और यहाँ पे लिख लेते हैं मुंबई। फिर इसके बाद क्या है आपका देखेंगे नेक्स्ट Foodnote, यानी कि आप पहले या दूसरे में जाना है तो आप नेक्स्ट करेंगे तो ये देखिए पहले फिर दूसरा, जितना आपका रहेगा यहाँ से नेक्स्ट करते जाएंगे आप उसको देख सकते हैं। फिर इसके बाद क्या है शो। शो का मतलब यानी कि एकदम देखना है किस चीज़ को, जहाँ पे आपने जैसे कि यहाँ पे आपका यहाँ पे थोड़ी देर रखते हैं तो आपका लिखा हुआ आता है MS Word in Hindi.
लेकिन आप डायरेक्ट जाके देखना चाहते हैं तो आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से किसको देखना चाहते हैं, Foodnote को या Endnote को। तो अभी हम Foodnote को देखना चाहते हैं, यहाँ पे निशान लगा हुआ है, ओके कर देंगे। ये देखिए आप देख सकते हैं। इसके बाद फिर हम बाहर आ जाते हैं, मतलब कि यहाँ पे क्लिक करते हैं और फिर शो नोट्स पे क्लिक करेंगे और हमें Endnote को देखना है तो इस पर क्लिक करना है और ओके कर देना है। तो आप देख सकते हैं Endnote को। तो ये आपने देखा, ठीक है, बहुत आसान है। आगे देखते हैं क्या है Insert सेशन। इसका क्या मतलब है, जैसे कि आपको कहीं पर कुछ लिखना है, जैसे कि हम यहाँ पे क्लिक करते हैं और यहाँ से Insert सेशन पे क्लिक करेंगे और इसके बाद यहाँ पे ऊपर वाला ले लेते हैं ऐड न्यू, इस पे क्लिक करेंगे। अब इसके बाद यहाँ पे देखेंगे और कुछ ऑप्शंस आते हैं। यहाँ पे देखिए बुक है, बुक सेशन है, जनरल आर्टिकल, या यहाँ पे देखेंगे बहुत सारा है। तो हम कुछ नहीं, सिर्फ बुक वाला क्लिक करते हैं। बुक वाला को सेलेक्ट किया, ऑथर यहाँ पे नाम लिख देते हैं ऑथर का, मुसन्निफ का। अब इसके बाद नीचे टाइटल, फिर इसके बाद साल यहाँ पे लिखना चाहे तो साल लिख सकते हैं और यहाँ पे पब्लिशर यानी कि नाशिर। अब इसके बाद और चाहिए तो आप यहाँ पे शॉप पे क्लिक करेंगे तो जो भी आपको लिखना है, सिटी है, एडिटर है, वॉल्यूम है, नंबर ऑफ वॉल्यूम, कितनी जिल्द है, यहाँ पे बहुत सारा है, सबके अंदर आप लिख सकते हैं। तो हम ये आपने देखा, हम यहाँ से इस पर क्लिक करके हटा देते हैं, मतलब कि आपका छुप गया है। फिर इसके बाद यहाँ से ओके कर देते हैं, ये देखेंगे आपका इस तरह से आ जाता है। इसके बाद क्या है आपका मैनेज। मैनेज के अंदर क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे ऑप्शन आता है कि मैनेज कर सकते हैं, मतलब कि चेंज करना है तो यहाँ पे कॉपी भी कर सकते हैं, डिलीट है, एडिट है, या फिर नया भी ले सकते हैं। और जो भी आपने लिखा था यहाँ पे देखेंगे अकरम बायोग्राफी, फिर अकरम Waseem Computers मुंबई मरकज़ मीडिया, तो ये आपका यहाँ पे दिखा रहा। फिर यहाँ से क्लोज करते हैं। इसके बाद आगे देखते हैं क्या है स्टाइल। पहले हम इसको सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आप जाएंगे स्टाइल में और यहाँ पे जैसे हम नीचे वाले पे क्लिक करेंगे तो इस तरह से यहाँ पे दिखाता है, तो हम अंडू कर देते हैं। इसके बाद क्या है Bibliography, आप इसमें क्लिक करेंगे तो यहाँ पे क्या है नंबर वन, इस पे क्लिक कर देंगे तो जो भी आपने यहाँ पर लिखा था वो सब यहाँ पर आपका आ गया है। तो यानी कि जो भी आप लिखेंगे वो टोटल का टोटल यहाँ पर दिखाता है। कहाँ से, ये आपका Bibliography से। इसके बाद क्या है Insert Caption, तो उसके लिए हमें क्या है सबसे पहले कहीं पे जगह बना लेते हैं। जैसे कि हम यहीं पे कोई तस्वीर लाते हैं या इमेज आपका कहाँ पे Insert से, और यहाँ Picture पे क्लिक करेंगे और Picture कहाँ पर है आपको मालूम होगा। यहाँ पे हम ये वाला ले लेते हैं, फिर Insert कर देते हैं। इसके बाद फिर और एक लेते हैं, कहाँ पे हम यहाँ पे ले लेते हैं, कहाँ पे Insert पे जा कर के Picture पे क्लिक करते हैं और यहाँ से ये वाला, फिर Insert.
अब हमने Picture को सेलेक्ट किया, अब रेफरेंस में जाएंगे और यहाँ पे Insert Caption पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए फिगर वन आ रहा है। अगर आपको अपनी मर्ज़ी से लिखना है तो आप न्यू लेबल पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे नाम दे देंगे जैसे कि इमेज, और यहाँ से ओके कर देंगे। अब आपको क्या है देखेंगे यहाँ पे इमेज वन, यहाँ पे आपको क्या है इमेज ए बी सी चाहिए या आपको इसके अलावा चाहिए तो यहाँ पे क्लिक करेंगे नंबरिंग पे और यहाँ पे देखेंगे अभी वन टू थ्री, कुछ और चाहिए अलिफ बा ता या ए बी सी कैपिटल में स्मॉल में या फिर रोमन में चाहिए, तो जो चाहिए आप यहाँ से उसको सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे कि हमें वन टू थ्री को रखना है, ओके कर देते हैं और यहाँ से भी ओके। ये देखिए आपका इमेज वन। अब ऐसे ही इसको भी सेलेक्ट करते हैं और यहाँ से Insert Caption पे क्लिक करके इमेज टू ऑटोमेटिक नाम दे दिया है, ओके कर देते हैं। अब क्या करना है, आप ऊपर चले जाएंगे यहाँ पे और यहाँ पे क्लिक करते हैं, ये खाली है, नॉर्मल है। इसके बाद Insert Table यहाँ पे क्लिक कर देंगे और यहाँ पे कुछ नहीं करना है, सीधा ओके कर देंगे। तो ये देखेंगे आपका दोनों आ गया। पहला वाला जो फोटो है वो पहले पेज के अंदर है और दूसरा वाला जो है वो दूसरे पेज के अंदर। ये जो राइट साइड में दिखाता है ये आपका पेज नंबर होता है। इसके बाद क्या है, आपको तीसरा लगाना है तो आप कहीं पे मतलब यहाँ पे ले आते हैं और Insert में जाएंगे, Picture पे क्लिक करेंगे और हम यहाँ से कोई एक Picture ले लेते हैं, जैसे कि फिर से हम यही ले लेते हैं और Insert कर देंगे जिसको लेना है यहाँ पे। अब फिर रेफरेंस के अंदर जाएंगे और यहाँ से Insert पे क्लिक करके नंबर थ्री देखेंगे, ऑटोमेटिक दे रहा है, ओके कर देंगे। अब यहाँ पे तीसरा वाला लाना है, कहाँ पे आपका जो ऊपर है, कहाँ पे, ये एकदम लास्ट में यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखेंगे आपका क्या है Update Table. पहले आपका हाईलाइट नहीं था, अब हाईलाइट हो रहा है क्योंकि अभी हमने तीसरा फोटो लाया है, तो इस पर क्लिक कर देंगे और यहाँ से नीचे क्लिक मतलब सेलेक्ट करेंगे, ये जो आपका नीचे वाला है अपडेट इंटर टेबल पर और ओके। ये देखेंगे आपका तीसरा भी आ गया है। अब डायरेक्ट तस्वीर को मतलब देखना है तो आप कंट्रोल दबा के क्लिक करेंगे, माउस का लेफ्ट क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट आप तीसरे फोटो को देख सकते हैं, जैसे कि अभी ये देख रहा है। फिर आगे क्या है आपका क्रॉस रेफरेंस, इसका मतलब क्या है, तो हम यहाँ पर जाते हैं जहाँ पे ये हमारा है, ये इमेज वन, इमेज टू, इमेज थ्री। ये अभी देखेंगे आपका क्या है पूरा तीन लाइन में है, लेकिन आप चाहते हैं तीनों को एक लाइन में आ जाए तो हम यहाँ पे क्लिक किए, कहाँ पे नीचे एकदम, फिर क्रॉस रेफरेंस पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखेंगे क्या है आपका, क्या था heading, bookmark, footnote, endnote, या फिर आपने क्या लिखा था उसको याद रखना पड़ेगा। जैसे कि हमने लिखा था इमेज, इसको सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ से देखिए पूरा आ गया image one two three. Image one select है, यहाँ से Insert, फिर टू, फिर Insert थ्री Insert, फिर यहाँ से क्लोज। अब ये देखेंगे आपका तीनों एक ही लाइन के अंदर आ गया है, जबकि इससे ऊपर वाला क्या है, तीन लाइन के अंदर है। तो जिसको देखना चाहते हैं क्या है, माउस का लेफ्ट क्लिक कंट्रोल दबा के क्लिक करेंगे तो आप वहां पर जा सकते हैं, ये जैसे इमेज वन। तो ये भी आपने देखा, ठीक है, बहुत आसान है। अब आगे देखते हैं क्या है, Mark Entry. तो हम उसके लिए किसी वर्ड को सेलेक्ट करना पड़ेगा, जैसे कि हम हीडर्स इस पर सेलेक्ट कर लेते हैं और Mark Entry पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे देखिए हीडर आ रहा है। फिर बोल्ड करना है, इटैलिक करना है, तो हमें कुछ नहीं करते, सीधा मार्क पे क्लिक कर देते हैं और क्लोज। अब इस तरह का निशान आ जाता है तो उसके लिए आपको होम के अंदर जाना पड़ेगा और यहाँ से निशान हट जाएगा, क्लिक कर देंगे तो। फिर अभी हमने इसको लिया था, सेलेक्ट किया था, अब आगे डॉक्यूमेंट को सेलेक्ट करते हैं और रेफरेंस के अंदर जा कर के Mark Entry दोबारा से करते हैं। फिर मेन एंट्री क्या है, डॉक्यूमेंट, फिर बोल्ड नहीं, कुछ नहीं, मार्क कर देते हैं, क्लोज। फिर इसके बाद निशान आ जाता है वापस होम के अंदर जा कर के यहाँ पे क्लिक कर देंगे, निशान आपका ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद अभी हमने दो को लिया, हीडर्स और डॉक्यूमेंट को। अब वही आपको यहाँ पर चाहिए, हम थोड़ा इंटर मार लेते हैं। कहाँ पे जाएंगे, रेफरेंस के अंदर, और यहाँ से Insert Index पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे इस तरह का ही निशान आएगा, बॉक्स खुल के सामने आएगा और यहाँ से ओके कर देंगे तो ये देखेंगे आपका दोनों वर्ड आ गया है। आपको तीसरा वर्ड लेना है, ये देखेंगे अभी आपका अपडेट इंडेक्स चालू नहीं है, उसके लिए तीसरा वर्ड लेना पड़ेगा। तो हम यहाँ से जैसे कि तीसरा वर्ड ले लेते हैं, डायग्राम्स सेलेक्ट कर लेंगे। फिर यहाँ से Mark Entry पे क्लिक करेंगे और यहाँ से भी मार्क, फिर क्लोज, फिर होम के अंदर जाएंगे और यहाँ से निशान हटा लेंगे। अब हम यहाँ पे जाएंगे कहाँ पे, ये देखिए लास्ट में अगर आप नीचे रहेंगे तो वो निशान आपका रेफरेंस के अंदर ये अपडेट का ऑप्शन नहीं आता है। क्यों? क्योंकि आप यहाँ पे अभी जो नीचे है वो नॉर्मल है, खाली जगह है, तो उसके लिए आपको यहाँ पे मतलब कि लास्ट वाले में कर्सर रखेंगे और यहाँ से अपडेट, ये देखिए आपका चालू हो गया है। अपडेट पे क्लिक करेंगे, वो तीसरा वाला जो डायग्राम हमने लिया था ये आपका आ गया है। ऐसे ही क्या है मार्क सेशन, यहाँ से भी वैसे ही तरीका है, किसी वर्ड को सेलेक्ट करेंगे तो हम नीचे आ जाते हैं। जैसे कि हम इसको कर लेते हैं, क्विक स्टाइल को हमने सेलेक्ट किया, अब मार्क सेशन पे क्लिक करते हैं और यहाँ से वही मार्क देखिए क्योंकि स्टाइल में ये आ रहा है, मार्क कर देंगे, फिर क्लोज कर देंगे। इसके बाद हमें यहाँ से होम के अंदर जाके निशान हटा देते हैं। फिर दूसरा कोई वर्ड ले लेते हैं, क्या ले लेते हैं, जैसे कि ये थीम्स, इसको हमने सेलेक्ट किया, रेफरेंस के अंदर मार्क सेशन, फिर यहाँ से मार्क, फिर क्लोज और होम के अंदर जा कर के निशान हटा देंगे।
अब इसको ऊपर लाना है, कहाँ पे, एकदम जहाँ पे हम रखना चाहते हैं एकदम ऊपर, यहाँ पे, या फिर और इंटर मार के नीचे आ जाते हैं, हमारे पास जगह ऑलरेडी है, यहाँ पे हमने क्लिक किया। अब रेफरेंस के अंदर जाएंगे और Insert Table, यानी किसी भी चीज़ का आपको टेबल बनाना है, हम यहाँ पे फिर ओके कर देंगे। तो ये देखिए आपका केसेस, क्विक स्टाइल, फिर थीम्स, आपने दो लिया था, दोनों आ गया है। इसके बाद आपको कोई तीसरा वर्ड चाहिए तो आप तीसरा वर्ड को सेलेक्ट कर लेंगे, जैसे कि करंट टेम्पलेट सेलेक्ट किया, मार्क यहाँ पे और यहाँ से भी मार्क, क्लोज, होम के अंदर जा कर के निशान हटा देंगे। अब कहाँ पे जाएंगे, इस तीसरा को लाना है कंटेंट में आपको यहाँ पर, तो ये अब भी आपका नहीं आएगा। कहाँ पे रेफरेंस के अंदर जाके देखेंगे ये नहीं आ रहा है, तो उसके लिए हमें यहाँ पे लास्ट में यानी कि थ्री के आखिर में आ गए और यहाँ से Update Table अभी शो कर रहा है, क्लिक कर देंगे, ये देखेंगे आपका तीनों आ गया, current table, quick style, themes. तो ये आपका क्या है, टेबल बनाने का स्टाइल है, कंटेंट कैसे बनाते हैं किसी भी चीज़ का हो, या तो हेडिंग का हो या फिर इमेज का हो, या फिर यहाँ पे क्या है Mark Entry, मार्क सेशन, तो जो भी आपको बनाना है तो आप रेफरेंस के ज़रिए से बहुत आसानी के साथ बना सकते हैं। ठीक है, उम्मीद है कि आज की वीडियो पसंद आएगी, तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल Waseem Computers को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.